जो है वो क्या चीज है अब देखिए इंटर डिपेंडनस क्या है कुनेक्टिविटी एक दूसरे के साथ जुड़े होना ठीक है हर चीज काइनात के अंदर यह दुनिया के अंदर दूसरे से जुड़ी भी है यही इसका कॉंसेप्ट है कि हर चीज आज के इस आई-ार के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा कॉंप्लेक्स हो चुकी है बहुत ज़्यादा जो है वो आपस में जो है वो उसके लिंक बने वे है एक मुल्क के दूसरे के साथ दूसरे के साथ दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा interdependence लेकिन universe के अंदर भी हर चीज interdependence ही है कि हर चीज किसी ना किसी जगा पर दूसरी इसके साथ जुड़ी वी है जैसे हम देखते हैं कि एक cycle है human cycle कि अगर हम बात करें ठीक है तो वो भी किसी ना किसी तरह से पूर इस universe से जुड़ावा है और वो जो universe अपस में जुड़ी वी है वो भी इसी वीज़ास जुड़ी वी है कि connectivity है कोई चीज independent नहीं यहां पर concept यह है कि कोई भी चीज इस काइनात के अंदर जो है वो independent नहीं आज़ाद नहीं खुदमुक्तार नहीं वो किसी ना किसी तरह दूसरों के उपर dependent ही है अब देखिए इस picture के अंदर एक बहुत जबरदस किसम का concept है कि यह interdependent है अब यह जो stone है यहां पर यह first stone अब यह यह कहे कि मेरा इस stone के साथ कोई link नहीं ऐसा possible नहीं क्योंकि कि अगर इस stone को यहां से निकाल दिया जाए तो यह पूरे का पूरा structure गिरेगा जब पूरा structure गिरेगा तो उससे इसको भी जो है वो फर्क पड़ेगा इसका मतलब यहां से इसको निकाल दिया जाए तो इसको भी फर्क पड़ेगा इसकी बिल्कुल वैसे ही है कि बइइ इनसान जो है वह आजाद है तो कोस क्षच्चिन यह है कि इनसान आजाद है लेकिन अरिस्टोटल ने कहा था कि फिर बी सोशल एंिल है, वो एक झोड़ावा है वो एक हैवान है, ठीक है जी मौशी हैवाण है, मौशरती तो आज अगर एक इनसान सोचे कि वो दूसरे के साथ जो है वो नहीं जुडावा तो question यह है कि वो उसके सिहत का क्या होगा उसकी तालीम का क्या होगा उसके food का क्या होगा उसके living का क्या होगा ये सारी चीजें वो तब ही हासिल कर सकता है जब वो दूसरों के साथ connect होगा, उसकी connectivity होगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे एक इनसान connect है, वैसे ही मुमालिक भी जो है, countries भी आपस में connect होते हैं, कि ये मुल्क इसके साथ agreement, इस मुल्क का इसके साथ, इस मुल्क का इसके साथ, इस म यहां पे multinational जो है इसने office खोलावा है यहां पे company है उसको purchase किया वे इस multinational ने ठीक है इसी तरह से यहां पे इसकी product जा रही है multinational की यह production house खोलावा है इसने तो यह पूरे का पूरा complex structure बनावा है इन multinational का इन organizations का ठीक है इन institutions का जो सबसे main role play कर रही है multinational हो गई ठीक है या फिर institutions हो गए तो यह क्या कर रहे हैं यह आपस में connect है मुमालिक आपस में connect है और यही interdependency है कि यह दूसरी को उपर depend कर रहे हैं अब यहां से multinational को अगर आप close करते हैं इस मुल्क से let's suppose तो क्या होगा नुकसान होगा इसका structure भी खराब होगा इस मुल्क का भी नुकसान होगा यहां पे जो है वो jobs खतम होगी तीक है इस मुल्क की economy में जो revenue आ रहा था वो उसका नुकसान होगा इसी तरह से आप अगर देखिए institutions जो है international institutions दोस्यों वालिक में काम करें उनको stop कर दिये जाए तो उसका कितना problem होगा तो हर चीज आज इस changing world के अंदर जो है वो दूसरे से जुड़ी वी है और यही जो जुड़े होना है यही international relations की जान है और यही international relations का focus है सबसे बड़ा कि देखिए एक time था जैसे 1970s के बाद चाइना ने क्या किया अपनी open border policy एक start की कि इससे पहले चाइना एक reserve country था वो अपने मुलक के अंदर जो पैदा करता उसी को use करता एक उसी तरह से चलता लेकिन उसके बाद चाइना ने इस बात को महसूस किया कि या जब तक मैं दूसरों के साथ relation नहीं बनाऊंगा तब तक हाला ठीक नहीं होंगे इसलिए उसको दूसरों के साथ relation बनाने पड़े वहाँ पर मल्टाइनेशन को अलाओ करना पड़ा वहाँ पर companies आई अब देखिए अब जहां पर ऐसा होता है कि एक company है वो है जापान के अंदर ठीक है अब अगर वह जापान के अंदर है लेकिन उसका production house चाइना के अंदर ह है क्योंके labor सस्ता है और यहां पे जोसकी supply हो रही है पूरी दुनिया के अंदर यहां से supply हो रही है US के अंदर Canada के अंदर और हर मुल्क के अंदर जो है वो supply हो रही है वहाँ पर इसका मतलब क्या है कि अब किस तरह से दुनिया जुड़ी वी है कि जापान किस तरह से चाइना के साथ अपनी company के तुरू चुड़ाव है और चाइना किस तरह से US के उपर independent है इसी तरह से US या अमेरिका की ज सा जुड़े होना एक दूसरे के मोहताज होना एक्चुली में यही इसका concept है international relations के अंदर कि यह अगर निकाल दिया जाए interdependency तो मुझे कोई जुरूयत नहीं या पाकिस्तान को कोई जुरूयत नहीं कि अमेरिका के साथ चाइना के साथ तालुकात रख सके इसका मतलब अग यहां पे complex structure बनावा है आगे बड़ते हैं बात करते है Dependency theory कि Dependency theory क्या है dependent होना अब अप बात करते हैं dependency theory अब देखिए dependency theory क्या है कि अब दुनिया में मुक्तलिफ तरह के मुमाले होते हैं अब दुनिया मुक्तलिफ तरह के मुमाले अगर यहां world map के अंदर आप देखिये तो कुछ मुल्क हैं जो powerful है जैसे अमेरीका है, कैनिडा है, अमेरीका है और कुछ इनके बीच के मुमालिक हैं जो के बहुत जादा अमीर भी नहीं और बहुत जादा गरीब भी नहीं ठीक है उनके अपनी कॉलिटीज देसे पाकस्तान की बात करते हैं इंडिया की बात करते हैं ठीक है तो यह कौन से कंट्रीज हैं यह वो हैं जो ना बहुत उपर है ना बहुत नीचे हैं तो इसका मतलब हमें एक साइट पर एक ग्रूप दिखाई दे रहा है जो के अमीर हमालिक का है दूसर साइट पर हमें ग्रूप दिखाई दे रहा है बी जो के हमें दिखाई दे रहा है कि बहुत ही गरीब हमालिक का है तीसरा वो Group है जो के इनके बीच में कहीं पर C Group जो है वो exist करता है अब हर Group दूसरे Group के उपर जो है वो dependent है ठीक है उनकी उपर उनकी dependency है किसी ने किसी तरह से वो एक दूसरे के मफादात के लिए काम कर रहे हैं अब point समझे है मैं क्या किया है हूँ मफदात के लिए काम कर रहे हैं एक दूसरे के लिए किसने की सब्सक्राइब कर रहे हैं Let's suppose कैसे कि अगर ये powerful countries जो हैं ये powerful countries कियो किस के लिए काम कर रहे हैं जी अब ये कर रहे हैं अगर products बना रहे हैं यहाँ powerful countries के अंदर अगर multi-national organizations हैं, यह multi-national organizations जो हैं, यह products बना रही हैं और यहाँ पे अफरीका के अंदर बेच रही हैं, अब इसी तरह से यह जो powerful countries हैं, इनके हाँ labor जैसे मैंने पिछे बात की महगा है, तो यह क्या करेंगे, eastern countries का रुख करेंगे, और यहाँ पे इनको labor क्या मिलेगा, cheap मिलेगा, इसका मतलब यह जो B countries हैं या C countries हैं, वो serve करने हैं A countries के लिए किसी ना किसी तरह, तो A countries यानि powerful countries dependent है B और C के ओपर, एक तो इस तरह, दूसरा इस लिए हैं कि यह जो products बना रहे हैं, यह जो powerful countries जो असला बना रहे हैं, जो जो चीज़ भी बना रहे हैं, अब वो खरीदे का कौन question तो यह है, क्या यह अपने लिए बना रहे हैं, नहीं, दूसरों को बेचेंगे फाइदा होगा, ज़्यादा ज़्यादा, इसका मतलब यह जो middle class create कर रहे हैं, दूसरे मुमालिक के अंदर, ठीक है, पाकस्तान जैसे खरीब मुमालिक के अंदर, C categories के लोगों के अंदर, तो यहाँ पे इन मुमालिक को यह क्या करें, sale करने हैं वो चीज़ें, जैसे अमेरिका असला अगर sale करता है, पाकस्तान को पिछले 70 सालों से वो sale कर रहे है, तो क्या हो हमें free में sale कर रहे हमसे तो पैसे ले रहे है, अगर रश्या जो है वो इंडिया को sale कर रहे है, तो क्या हो free में sale कर रहे हर्गेस नहीं, इसका मतलब यह powerful countries किसी तरह से sea countries जो है, यह जो less powerful हैं, उनके लिए serve कर रहे हैं किसी न किसना से, उनके उपर dependent है, इनकी economy उनके उपर क्या है, dependent है, तो यही dependency theory कहती है, कि भाई यहां पे कोई भी मुल्क आपस में free नहीं, independent नहीं, क्योंकि उसको जो अमीर मुल्क हैं, जो rich countries हैं, उनको गरीब मुमालिक के साथ, जो है, वो मिलके चलना पड़ता है, क्योंकि जो product बनाते हैं, वो उन्हीं के लिए हैं, इसी तरह से जो गरीब मुल्क हैं, उनको अमीरों के साथ मिलके चलना पड़ता है, क्यों कि अमीर उन्हें फाइदा देते हैं उन्हें इमदाद देते हैं सब कुछ करते हैं इसी तरह जो मिडिल कंट्रीज है वो दोनों के उफदात के लिए काम करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि हर मुल्क दूसरे के ऊपर किसी ने किसी तरह से defendant है हर ग्रोप जो है वो दूसरे के ऊपर dependent है तो यही सबसे इंप्रिंद्स है और